वेल दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे कि अगर आप लोग दोस्तों बर्जर पेन का पेन करवाना चाहता है दोस्तों अपने घर पर, वो भी इंटीरियर में, यानी कि घर में, घर की जो अंदर होता है ना दोस्तों, अंदर की दीवारों पर आप लोग बर्जर पेन का पेन करवाना चाहता है। और पेन करने से पहले, पेंट शॉप पर जाने से पहले दोस्तों आपको हर एक चीज मालूम होना चाहिए और मालूम करके ही पेंट शॉप पर जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि भैया आपका बजट उतना नहीं है फिर भी आप चला गया है, क्योंकि हर एक चीज़ का जो एमआरपी हो वो इंक्रीज हो रहा है दोस्तों 2023 में। वैसे ही इस साल जो है, पिछले साल से इस साल 30% दोस्तों बहुत इंक्रीज हुआ है पेंट शॉप पर भी दोस्तों, पेंट का जो प्राइस है। अब सवाल है कि बर्जर कंपनी का ऐसा कौन सा पेन है इंटीरियर का जो हमारी बजट पर काम करेगा, जो हमारे बजट में होगा और उस पेन को टारगेट करके हम लोग दोस्तों उस पेन को अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों आज इस वीडियो में बर्जर का ऐसे छह पेन के बारे में डिटेल से आपको एक्सप्लेन करूंगा। और ये जो छह पेन है ना दोस्त, दो पेन है इकोनॉमी का, दो पेन है दोस्तों प्रीमियम एमआरपी का और दो पेंट है लग्जरी का दोस्तों। यानी कि एक छोटी सी लो कॉस्ट से लेकर हाई कॉस्ट तक आपको आज डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। तो शुरुआत करेंगे कि अगर आपका बजट बहुत ही ज़्यादा कम है, यानी कि एक सस्ता वाला पेन आप लोग ढूंढ रहा है, तो बर्जर का दोस्तों बाइसन लाइट ये जो पेंट है इससे सस्ता आपको और नहीं मिलेगा दोस्तों। बर्जर का जो जितने भी पेंट है इंटीरियर का, इससे सस्ता भैया आप लोग नहीं मिलेगा। यानी कि अगर आप लोग आ, मन बनाया है कि भैया डिस्टेम्पर हमें करना है हमारे घर पर, फिर आपका मन थोड़ा चेंज हो गया है कि डिस्टेम्पर से थोड़ा ऊपर अगर कोई पेंट मिल जाए वो भी सस्ता में, तो उस पेंट को करने से अच्छा ही होगा, क्योंकि डिस्टेम्पर से काफ़ी अच्छा है प्लास्टिक पेंट। सस्ता में अगर हमें कोई पेंट मिल जाए तो बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। इसलिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है बर्जर का बाइसन लाइट, क्योंकि सस्ता भी है दोस्तों। 180 पर लीटर, एक लीटर का प्राइस कॉस्ट है 180। इस पेन का लाइफ जो है दोस्तों डेढ़ से लेकर दो साल है, दो साल चलेगा दोस्तों, मतलब ठीक ठाक है, डिस्टेम्पर जैसे ही है दोस्तों। इस पेन का अगर एक चीज़ और भी है कि कवरेज एरिया भी इसका बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा नहीं है, सिक्सटी टू लेकर तो सेवन टू, यानी कि साठ से लेकर सत्तर स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर देगा। वॉशिबिलिटी भी नहीं है, मतलब इसमें प्लास्टिक पेन है इतना ही ना तो इसमें आपको कुछ खास देखने को मिलेगा और ना ही इसमें वो साइन वो चमक बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। मैट फिनिश में आता है, ठीक ठाक, मतलब प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक है दोस्तों। अगर आप लोग इस पेन को अप्लाई करना चाहता है तो कर सकता है। दूसरे नंबर अगर थोड़ी कॉस्ट और अगर आप लोग ये करके दोस्तों पेन करवाना चाहता है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होगा बर्जर का सिर्फ बाइसन दोस्तों, क्योंकि बाइसन लाइट से थोड़ा प्राइस इसका इंक्रीज है, इसका 200 प्लस दोस्तों 220 या 30 रुपया बर्जर जो बाइसन है इसका प्राइस है। इसका दोस्तों अगर कवरेज एरिया की बात करें तो इसका कवरेज थोड़ा ठीक ठाक है, यानी कि 100 स्क्वायर फीट आपको कवर मिल जाएगा, वो भी डबल कोट में। इस पेन का भी दोस्तों 2000 से ज़्यादा सेट्स कलर आपको देखने को मिल जाएगा। और इस पेन में बहुत दोस्तों मतलब इसमें साइन इस पेन पर भी आपको नहीं मिलेगा, मैट फिनिश में आता है, यानी कि डार्क सीड आपको इस पेन पर अवेलेबल मिल जाएगा, लेकिन उतना लाइट सीड आपको अच्छा नहीं मिलेगा इस पेन में। कवरेज एरिया भी दोस्तों मैंने बता दिया है कि इस पेन का कवरेज एरिया थोड़ा ठीक ठाक ही है, 100 कवरेज मिल जाएगा डबल कोट का। प्राइस दोस्तों 200 से ऊपर मैंने बता ही दिया है। तो इस पेन का भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये हमारा इकोनॉमी पेन था। अब भैया हमें इकोनॉमी पेन नहीं करना है, हमारा बजट थोड़ा सपोर्ट कर रहा है ज़्यादा, तो हम थोड़ा इकोनॉमी प्राइस का पेंट करेंगे। तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, सबसे ज़्यादा लोअर कॉस्ट में इकोनॉमी जो पेंट है, मतलब लग्जरी कैटेगरी से थोड़ी नीचे जो है वो है बर्जर वेदर कोट चैम्प। दोस्तों चैम्प का मतलब तो आप लोग जानते हैं और वेदर का मतलब भी आप लोग जानते हैं दोस्तों। ये जो पेंट है ये पेंट बहुत ज़्यादा बिकने वाला पेंट में से एक कहा जाता है दोस्तों। इसमें माइक्रो फाइबर होता है इस पेन में, क्योंकि इस पेन को सुपीरियर बनाने में माइक्रो फाइबर का बहुत ज़्यादा काम होता है दोस्तों। इस पेन, ये जो पेंट है सॉफ्ट सीन, यानी कि ना तो इसमें बहुत थोड़ी इसमें चमक है, जैसे कि बेसन में हमने देखा है कि उसमें चमक बिल्कुल भी नहीं है, मैट फिनिश में आता है, इसमें थोड़ी चमक है। सॉफ्ट सीन का मतलब है थोड़ा चमक इसमें आपको देखने को मिल जाएगा वेदर कोड में। लेकिन ये पेन का एक खास है दोस्तों कि किसी भी वेदर में ये पेन सहन करने का क्षमता भी होता है। ये पेन जो है ना टू इन वन है, यानी कि घर के अंदर पर भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और घर के बाहर पर भी, यानी कि इंटीरियर और एक्सटीरियर दोनों का काम करेगा। अगर आपका घर में 20 लीटर चाहिए तो अगर आपका 5 लीटर ज़्यादा एक्सेस हो गया तो आप घर की बाहरी दीवारों पर लगा सकता है। यही है इस पेन की खासियत। बर्जर का वेदर का weather coat champ, interior and exterior, मतलब बर्जर का एक ऐसा पेन है जिसमें दोनों ही का ही काम कर जाता है दोस्तों। एंटी फंगल है इस पेन का दोस्तों। अगर प्राइस की बात करें ना तो 350 पर लीटर की कॉस्ट से इसको आपको चुकाना पड़ेगा, फिर आपको आराम से बाजार का वेदर कोट मिल जाएगा। एक लीटर, चार लीटर, बीस लीटर और दस लीटर की बाकेट में आपको आराम से बर्जर का वेदर कोट चैम्प दोस्तों देखने को मिल जाएगा। काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक ही है। चार पाँच साल के लिए अगर आप लोग पेन करवाना चाहता है तो इस तरह की पेन आप लोग अप्लाई कर सकता है। आगे दोस्तों अगर बात करें वो है लग्जरी कैटेगरी में, मतलब लग्जरी से थोड़ा नीचे और एक इकोनॉमी से थोड़ा ऊपर, वो है बर्जर का इजी क्लीन। इजी क्लीन एक ऐसी पेन है दोस्तों जिसमें नो दाग नो धब्बा, यानी कि कुछ भी जैसे कि हमारा, हालांकि इस पेन पर टेफ्लॉन कोटेड नहीं है और ये पेन जो है मतलब सीधे एशियन पेंट की रॉयल साइन जैसी, मतलब उसकी अगल बगल में है ये पेन दोस्तों। हालांकि इसमें टेफ्लॉन कोटेड नहीं होता है, फिर भी लग्जरी इमोशन बहुत अच्छा है इसमें, नो दाग नो धब्बा जैसे बताया है। इजी क्लीन का मतलब हाई वॉशेबिलिटी है इस पेन पर, कुछ अगर गिर जाए तो आसानी से चला जाता है या फिर स्क्रैच भी जल्दी से नहीं आता है। यही है इस पेन की खासियत। और ये पेन भी दोस्तों उतना आपको साइन देखने को नहीं मिलेगा इस पे, इसमें भी दोस्तों सॉफ्ट साइन, जैसे कि एशियन पेंट का रॉयल साइन का मैंने जिक्र किया है कि रॉयल साइन में बहुत ज़्यादा साइन होता है दोस्तों, चमक और दमक भी होता है। तो इस पेन पर भी इजी क्लीन पर भी दोस्तों उतना आपको सॉफ्ट सीन देखने को मिलेगा, उतना दमक चमक बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। लेकिन इस पेन का कवरेज एरिया थोड़ा ठीक ठाक ही है, 130 से लेकर 140 स्क्वायर फीट आपका आराम से वॉल कवर देगा दोस्तों। प्राइस इस पेन का अगर बात करें तो 450 पर लीटर, 2023 में 450 पर लीटर आपको आराम से मिल जाएगा दोस्तों। आगे अगर पेन की बात करें तो वो है सिल्क ग्लैमर दोस्तों। ये जो पेन है हाई सीन, मतलब मैं इतनी देर से चार पेन का रिव्यू किया, उसमें कहीं जगह पर साइन सीन जो होता है उसमें लिखा नहीं होता है दोस्तों। यही होता है मतलब हाई सीन वाला पेन, जैसे कि हमारा रॉयल का रॉयल साइन हो गया दोस्तों, हाई सीन वाला पेन एशियन पेंट का, वैसे ये साइन है। इसमें एक खास है दोस्तों, ये जो हाई सीन वाला पेन मैंने कहा है कि ग्लैमर सिल्क जो है, इसमें आपका वॉल पर डैम आने नहीं देगा दोस्तों, डैम रजिस्टर्ड है दोस्तों, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा हार्ड केमिकल से बना हुआ है। हालांकि लग्जरी कैटेगरी का पेन तो इसमें खासियत तो कंपनी ने डाला ही है। इसकी वजह से दोस्तों माइक्रो फाइबर भी होता है इसमें, और होने के कारण इसमें जल्दी से आपका वॉल में डैम आने का चांसेस नहीं होता है। जैसे कि इंटीरियर पर हमारा कुछ प्रॉब्लम हो जाता है तो इसमें प्रॉब्लम उतना नहीं होता है दोस्तों। नो स्क्रैच, यानी कि जैसे कि मैंने बताया है कि ऐसे अगर आप लोग करेंगे तो उसमें स्क्रैच नहीं आएगा। हालांकि इसमें टेफ्लॉन कोट भी नहीं होता है, फिर भी वो क्षमता होती है बर्जर का सिल्क ग्लैमर दोस्तों। इस पेन का खासियत है कि भाई 130 से लेकर 140 स्क्वायर फीट आपका वॉल आराम से कवर दे देगा दोस्तों। 550 से लेकर पाँच छः सौ के बीच में ये जो पेन है इसका भैया आपको कवरेज एरिया आराम से देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगले हमारे लास्ट में एक पेन और है दोस्तों, जो कि बर्जर का है, बर्जर का ग्लैमर दोस्तों, सिल्क ग्लैमर। ये जो पेन है बर्जर का ग्लैमर तो नहीं बल्कि सिल्क इसको कहा जाता है। इस पेन का प्राइस सात सौ रुपया है। जैसे कि हमारा इस पेन जो है सीधे टक्कर देगा दोस्तों एशियन पेंट की रॉयल स्पेरा को, उसमें भी अल्ट्रा साइन है, इसमें भी दोस्तों अल्ट्रा साइन है, मतलब साइन से थोड़ा आगे। लेकिन इस पेन पे एक चीज़ कम है कि रॉयल एस्परा में टेफ्लॉन कोटेड होता है, इसमें भाई आपको टेफ्लॉन कोट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। हालांकि इस पेन पर भी क्रैक्स ब्रीडिंग सिस्टम है, यानी कि जो क्रैक्स होता है वॉल पर, इस पेन को करने से वो पूरा क्रैक्स ढक जाता है और फ्लेक्सिबल की तरह काम करता है। क्रैक्स क्रैक्स जो जितना होती है वो हिडन होकर रहता है दोस्तों। पेन है, अगर आसानी से दाग धब्बे अगर कुछ भी गिर जाए तो जितने भी रगड़ रगड़ कर इसको वॉश करो, कुछ भी नहीं घंटा फर्क पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि इसमें माइक्रो फाइबर होती है। 160 से लेकर 170 स्क्वायर फीट कवर देगा दोस्तों आपका जो वॉल है। हालांकि ये जो पेंट है इसमें थोड़ा कवरेज एरिया ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा और एक लीटर का कॉस्ट सात सौ रुपये में पड़ेगा। आई होप इस वीडियो पे आपको पूरा जानकारी मिल चुका होगा। फिर भी अगर कोई संदेह है तो हमें कमेंट करना, आपके सवालों का जवाब देंगे।